Amazon Business का सबसे बड़ा चालेंज है अपने प्रोड़क्स पर रिव्यूज लाना especially positive रिव्यूज रिव्यूज इसमें काफी important role play करते हैं कि customer आप से प्रोड़क्स खरीदेगा या आपके competitor से और सबसे बड़ी problem ये है कि जब भी हम new product launch करते हैं उस पर zero review होते हैं तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा five strategies जिससे आप अपने products पर भर भर के reviews ला सकते हैं और Amazon आपको ban भी नहीं करेगा तो आगी बंड़ने से पहले एक बात समझ लीजे कि Amazon reviews को लेके बहुत strict है and sellers को fake reviews या algorithm को manipulate करना allowed नहीं करता इसलिए पहले Amazon की review guidelines and policies को short में समझ लेते हैं Amazon review guidelines आपको selling policies and seller code of conduct page पे मिल जाएंगी link मैंने description में दे दिया है in case आप सब कुस detail में पढ़ना चाते हैं आप customer ratings, feedbacks and reviews को किसी भी तरह से influence या inflate नहीं कर सकते मतलब आप एक neutral तरीके से सिर्फ अपने genuine customers को feedback या reviews के लिए request कर सकते हैं but manipulate नहीं कर सकते and यहां clearly लिखा है कि आप क्या नहीं कर सकते किसी को pay करके coupon या free product जैसा कोई incentive दे कर किसी से positive review या feedback नहीं ले सकते and साथ ही negative review हटवाने के लिए इस सरे के की रिश्वत भी नहीं दे सकते जब आप review request करते हैं तो customer को सिर्फ positive review लिखने के लिए request नहीं कर सकते and ना ही उन्हें अपना review remove या change करने के लिए बोल सकते हैं specifically उन्ही customer से review के लिए request नहीं कर सकते जिनका experience अच्छा रहा है आपको neutral होके सभी से review request करना है आप अपना खुद का या competitor के product का review नहीं कर सकते and even though यहाँ पर mention नहीं है but इसमें आपके family and friends भी included है even आपके family and friends भी आपके product को review नहीं कर सकते तो फिर reviews लाएं कैसे सबसे पहले press the subscribe button अगर आप channel पे नए है let's move on to the five ways जिससे आप reviews भड़ा सकते हैं बिना suspend हुए सबसे पहले blackhead techniques समझते हैं यह वो techniques हैं जो amazon guidelines के 100% against हैं और आप मेंसे बहुत से लोग यह already कर रहे होंगे लेकिन गलत तरीके से जिससे आपका account suspend हो सकता है first and foremost way है अपने friends and family members से review करवाना जो allowed नहीं है जैसा मैंने थोड़ी दे पहले ही बताया लेकिन अगर आप risk लेने से डरते नहीं हैं तो जरूर risk लें मगर साबधानी और समझदारी से कैसे मैं बताता हूँ सबसे पहले तो अगर आप friends या family से review करवा रहे हैं तो ध्यान रखें कि उन्होंने last 12 months में at least 1500 रुपीज की शॉपिंग की हो अपने friends and family से और ध्यान लगना है कि जो review आप अपने friends and family से करवाएंगे वो genuine लगना चाहिए उसके लिए उनको वो product purchase करना है और product receive होने के 6-7 दिन बाद ही review करवाएं क्योंकि मैंने देखा है कि काफी sellers यह mistake करते हैं कि अभी product receive ही नहीं हुआ है और review करवा दिया Amazon के लिए यह काफी बड़ा red flag होता है आप खुद सोचें customer कैसे review दे सकता है जब तक product उसे receive ही नहीं हुआ उसके features, benefits, competitive advantages, so product के reviews आप खुद लिख करते हैं and family and friends से post करवाएं और साथ में photos and videos भी डलवाएं in reviews के साथ so that new buyer को ज़्यादा से ज़्यादा information मिले और उनके convert होने के chances ज़्यादा हो लेकिन एक important बात ध्यान रखें average sales to review ratio is 1% मतलब जब आपकी approximately 100 sales होंगी तब आपको एक review मिलेगा अगर किस्मत अच्छी हुई तो maximum 2 review मिल सकते हैं इसलिए आपको reviews के लिए पागल नहीं होना है कि सभी friends and family से एक साथ review करवा लिए Amazon तुरंत आपको पकड़ लेगा अगर उसे लगा कि अचानक से 10 product sell हुए और 10 के 10 orders पर reviews आ गए So try to avoid this एक और black hat method होता है Amazon related Facebook group और review specific trading groups Social platform especially Facebook पर आपको ऐसे काफी groups मिल जाएंगे जो आपको product के exchange में या कुछ पैसे लेकर आपको Amazon पर review दे देंगे इन groups से दूर रहें I repeat stay away from these groups आपका कोई भी फायदा नहीं होगा इन से उल्टा account short shot suspend होगा कभी भी Amazon की reach और उसकी power को underestimate ना करें Amazon time to time ऐसे groups के against action लेता है और जो sellers इस strategy में involved होते हैं उन्हें ban भी कर देता है अगर भरोसा नहीं है तो आप Google करके ऐसे बहुत सारे cases बढ़ सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो smash that like button जिससे मुझे motivation आता है कि आपके लिए ऐसे ही और informative और amazing वीडियो लाने हैं अब बात करते हैं grey head technique की जिसमें sellers review services का use करते हैं and customer को discount provide करते हैं and in exchange customer को already पता होता है कि उसे product purchase करने के बाद review देना है services like jungle scouts launch and rebate की आपको इसमें help करती हैं इनको setup and use करना काफी simple है लेकिन जैसा मैंने पहले भी बताया Amazon ऐसी services को time to time track down करता रहता है so use it at your own risk अब बात करते हैं white hat strategies की कि strategies 100% legitimate होती है and Amazon को कोई भी problem नहीं होती इन्हें use करने में so the first, best and easiest white hat strategy है Amazon का खुद का wine program Amazon wine program में sellers अपने product को free में Amazon के trusted reviewers को offer करते हैं and वो exchange में एक detailed review आपको देते हैं लेकिन एक बात ध्यान रखें ये reviews brutally honest होते हैं and आपको positive review ही मिलेगा इसकी कोई guarantee नहीं होती इसलिए आपको ध्यान रखना है कि आपका product top notch, high quality and defect free होना चाहिए Amazon wine program में participate करने के लिए आपको Amazon India पर as a seller registered होना चाहिए and जिस product को आप wine program में enroll करना चाहते हैं वो product Amazon brand registry में registered होना चाहिए and आपके product को following criteria fulfill करना होगा product उसी brand का होना चाहिए जो आपने Amazon brand registry में registered किया है आपके product detail page पे 30 से कम reviews होने चाहिए आपका product new and FBA में होना चाहिए आपका product adult product नहीं होना चाहिए enrollment के time पे already launch हो चुका हो उसकी enough inventory होनी चाहिए product की image and description भी होना चाहिए अगर आप Amazon wine program के बारे में सब कुछ जानना चाहते हैं तो comments में मुझे Amazon wine program लिख कर बताएं मैं उस पर एक वीडियो बना दूगा अब बात करते हैं second white hat strategy की जो है insert card या इसको product inserts भी बोलते हैं insert card बेसिकलिए card होता है जिसको आप अपने product के साथ customer को भेजते हैं इन cards में typically आपके products की more information warranty details या कोई भी marketing material या ads होते हैं अन्साथ में buyer को thanks लिखते हैं for buying our product और exchange में review के लिए request करते हैं अगर आपने Amazon या किसी website से shopping की है तो I'm sure आपने ऐसे काफी insert cards देखे हूँगे लेकिन ऐसा नहीं है कि आप इन cards पे कुछ भी लिख सकते हैं Amazon की कुछ strict guidelines हैं जो आपको follow करनी होगी जैसे आप सिर्फ positive reviews के लिए request नहीं कर सकते even अगर आप exchange में कुछ ना धें तो भी also आप customer को आप से contact करने के लिए नहीं बोल सकते instead of leaving a negative review so basically आप customer से सिर्फ neutral रहकर review के लिए request कर सकते हैं जैसा कि आप इस example में देख सकते हैं जैसा कि मैंने बताया कि sales to review ratio 1% होता है मतलब every 100 sales पर एक review okay I know अब आप सोच रहे होंगे कि 100 sales लाना कोई असान काम तो है ने जिन्दगी लग जाएगी actually नहीं अगर आप 8-10 unit per day sell कर लेते हैं तो around every 10 days you will get a review slow and steady wins the race और इसकी वज़े से Amazon को कोई दिक्कत भी नहीं होगी आप से और वो आपको bank भी नहीं करेगा आप sales को boost करने के लिए aggressive PPC campaigns भी run कर सकते हैं PPC का मतलब है pay per click and Amazon का खुद का advertising system है to run these ads और जब भी आप ads run करते हैं तो आपका product top पर दिखता है और उस पर sponsor लिखा होता है तो ads run करके coupon and promotions run करके आप अपनी sales को increase कर सकते हैं that will eventually increase your reviews अगर आप Amazon PPC के बारे में basic to advance सब कुछ सीखना चाते हैं तो Amazon PPC course में enroll कर सकते हैं link description में दिया हुआ है and of course जब आपकी sales आज आती है तो Amazon आपको customer को email send करने का feature भी देता है to request a review आप इस feature को order stream में जाकर देख सकते हैं आप customer को सिर्फ एक बार ये request a review mail बेज सकते हैं क्योंकि Amazon खुद ही multiple times customer से review request करता है आप इस process को automate भी कर सकते हैं using tools helium 10 भी आपको review request का process automate करने का feature देता है and उसमें आप emailers भी setup कर सकते हैं जो की automatically customer को send हो जाते हैं based on the rules जो आप define कर सकते हैं for example आप एक rule set कर सकते हैं कि customer को product deliver होने के 5 दिन बाद review request automatically send हो जाए जब आपके orders जादा हो जाते हैं तो manually review request भेजना काफी difficult हो जाता है तो ये tools आपका काम बहुत असान कर देते हैं so again मैं आपको बहुत ही clearly बता दूँ amazon review manipulation को बहुत seriously लेता है अगर आप कोई भी black hat या grey hat strategy करने का सोच रहे हैं तो make sure कि आप वो गलतियां ना करें जो मैंने highlight करी हैं किससे review करवाना है और किससे नहीं कितनी frequency पर करवाना है ये सब ध्यान रखें चाहें तो उस part को एक बार फिर से सुन लें जहां मैंने आपको black hat and grey hat techniques को use करने का सही तरीका बताया है क्योंकि अगर आप पकड़े गए तो best case scenario में आपका review post नहीं होगा लेकिन worst case scenario में आपकी listing remove हो सकती है और आपका account suspend हो सकता है and based on my experience review manipulation से suspend हुआ account reopen करना next to impossible है Amazon आपकी review history को track करता है तो sales to review ratio of 1% maintain करने की कोशिश करें Now smash that like button and next video में एक lifetime free tool बताने वाला हूँ जो आपके reviews को 300% तक बढ़ा सकता है अगर वो वीडियो आप miss नहीं करना चातें तो press the subscribe button and finally keep selling, keep smiling